दोस्तो आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ समसंग के लेटेस्ट OneEyes 6.1 के अपडेट डेट के बारे में कि समसंग के कौन-कौन से डिवाईस के अंदर जो है OneEyes 6.1 का अपडेट जो है समसंग ने कब से जो है रोल आउट कराना स्टार्ट करेगा तो सारा कुछ यहाँ पर इस वीडियो में इंफोमेशन सेयर करने वाला हूँ तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर दीजीगा और चैनल को भी तक आप सब्सक्राइब ने कि हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेजीगा देखिए समसंग के जो स्मार्टफोन है जैसे फ्लेक्सिप सिरीज के डिवाइस हैं जैसे समसंग के समसंग जो है एस 23, अल्टरा, एस 22 अल्टरा यह सब ही जो फ्लेक्सिप सिरीज डिवाइस हैं तो इन डिवाइस के अंदर जो है Samsung ने बताया था कि February के मंथ से ही रोलाउट कराना स्टार्ट करेगा लेकिन यहाँ पर एक दो महिने डेले हो गया है Samsung ने अब यहाँ पर बताया है कि OneEye 6.1 का अब्डेट जो है हमें March के महिने में देखने को मिलने वाला है और मैं आप लोग को बता दू कि Samsung के जो डिवाइस हैं जो eligible डिवाइस हैं OneEye 6.1 के अब्डेट के लिए है तो इन डिवाइस के अंदर जो है OneEye 6.1 का अब्डेट जो है सबसे पहले जो देखने को मिलेंगे जो flexible series के category के डिवाइस हैं S22, S23, S21 यह जो डिवाइस है इन डिवाइस के अंदर जो है OneEye 6.1 का अब्डेट से पहले देखने को मिलेंगे और जो डेट होने वाला है 11 मार्च से 20 मार्च तक यानि 11 मार्च यानि आप समझ लिए ये मार्च के महीने में आपको जो flexible category के डिवाइस हैं इन डिवाइस के अंदर Android 14 के अंदर OneEye 6.1 का अब्डेट जो है मैं देखने को मिलेगा समसंग ने प्रोवाइट कराएगा यानि अगले महीने में तो आपको थोगा सा वेट करना है वेट कर लिजे अभी तो समसंग ने OneEye 6.0 का अब्डेट ही बहुत सारे स्मार्टफोन के अंदर प्रोवाइट नहीं करा है जैसे समसंग का A52 4G डिवाइस समसंग का A72 ये सभी जो डिवाइस हैं इन डिवाइस के अंदर अभी तक Android 14 OneEye 6.0 का प्रोवाइट मिलना था लेकिन यहां पर यह डिले हो गया है मार्च के महिने से स्टार्ट होगा वनEye 6.1 का साफ्ट अबेट मिलना तो आपको थोगा सा वेट करना है वेट कर लिजिए जैसे ही कोई भी अपडेट आ रहा है कोई भी इंफो मेंस मिलती है तो मेरे चनल पर आपको देखने को मिल जाएगा चनल को जरू से सस्क्राइब कर लिजिएगा